तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि आप redmi note 9 में बेस्ट gcam किस तरीके से यूज कर सकते हो और उसमें आप XML file को किस प्रकार से उपयोग में ले सकते हो। दोस्तों अगर आपको भी ये gcam चाहिए तो आप हमारे नीचे दिए गए लिंक से आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो और, और वहाँ से आप इस gcam को प्राप्त कर सकते हो। इस gcam को आपको सिंपली डाउनलोड करना है और डाउनलोड आपने जहाँ पर किया है आपको वहाँ से जाकर आपको इस इनको इंस्टॉल करना है। दोस्तों ये आप जिस हिसाब से जो भी जितनी साइज़ की आप gcam को इंस्टॉल करोगे वो उतना ही लेट आपका इंस्टॉल होने में टाइम लेगा। दोस्तों मेरे ख्याल से ये सबसे बेस्ट gcam है redmi note 9 के लिए और ये साढ़े छः सौ एम बी का है और ये थोड़ा वेट लेता है, टाइम लेता है इंस्टॉल होने के लिए, पर ये इंस्टॉल हो जाता है आसानी से बिना किसी बग्गी या बिना किसी एरर के। एक बार इंस्टॉल हो जाता है तो आपको इसको सिंपल एक बार क्लोज कर देना है और क्लोज अगर आप नहीं करोगे तो ये ऑटोमेटिकली एक बार अपना आप ही क्लोज हो जाएगा। जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाता है आपको क्लोज करना है और वहाँ पर आपको होम स्क्रीन पे आके आपको वापस इस ऐप को ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको इसमें सारे जितने भी फीचर्स आपको नॉर्मल कैमरे में देखने के लिए मिलते हैं उससे बहुत ज़्यादा आपको इसमें फीचर देखने को मिलेंगे। आप किसी भी फीचर को छेड़े बिना आपको सीधे ही अपने फ़ोन से जो भी आपने XML file आपने जहाँ भी कॉपी की है आपको पहले उसका रीनाम कर लेना है, क्योंकि आपने टेलीग्राम से की होगी और आपको बाद में कंफ्यूजन होगी कि आपको वो फाइल मिलेगी नहीं, इसलिए आप उसका रीनाम करके अपने फ़ोन के स्टोरेज में सिंपली पेस्ट कर देना है। जैसे ये ऐप इंस्टॉल हो जाता है आपको ऊपर से स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि एस्ट्रोग्राफी है, HDR है, HDR plus है और इसमें आपका स्लो मोशन भी सपोर्ट करता है। जैसे ये ऊपर से आ जाता है आपको सेटिंग पर क्लिक करना है और आपको नीचे चले जाना है। जैसे आप नीचे चलोगे जाओगे वहाँ पर एक कॉन्फिग्स का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है और सेव पर क्लिक करके आपको वहाँ पर कुछ भी टाइप करके सेव कर देना है। ये दोस्तों इसलिए कर सकते हैं ताकि आपको जो अपने फाइल मैनेजर है उसमें फोल्डर आसानी से मिले, आपको बार-बार ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि फिर आपको वो फोल्डर मिलता नहीं है और आप कंफ्यूज हो जाते हो। और आपको अपने फ़ोन में चले जाना और जहाँ भी आपने जो अपने जो भी XML file आपने डाउनलोड की है आपको उससे सिंपली कॉपी कर लेना है और अपने जो भी redmi note 9 के जो मेन स्टोरेज है वहाँ पर आपको एक gcam का फोल्डर देखने को मिलेगा, उसमें आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको वापस अपना जो भी कैमरा है उसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कैमरा चेंज करने के साइड में और जो शटर साउंड बटन है उसके पास में, उन दोनों के बीच में आपको डबल टैप करना है। जैसे आप डबल टैप करोगे तो आपको वहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा XML file चूज करने का। जैसे ही आप इसको सेव करते हो तो आपका रिस्टोर हो जाएगा और आपका कैमरा ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ हो जाएगा। जैसे ये ऑन होता है तो आप इस फ़ोटो से, इनसे आप आराम से फ़ोटो ले सकते हैं। दोस्तों ये कुछ फ़ोटोज़ ली हुई है इस gcam से और ये gcam सबसे अच्छा वाला gcam है। इसमें आप ऑटो फोकस भी कर सकते हो और क्लोज शॉट भी आराम से ले सकते हो। इसमें आपको बैकग्राउंड ब्लर बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और दोस्तों इसमें आपको टेन एक्स जूम देखने को मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से किसी दूसरे gcam में इतना प्रॉपर देखने को नहीं मिलेगा। इतनी अच्छी क्वालिटी देता है टेन एक्स पर भी जितना। और ये nightmode बहुत ही अच्छे से photography पर इतनी अच्छी फ़ोटो देता है जैसे डे लाइट में देता है। और जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी कुछ night की फ़ोटोज़। अगर आपको video पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। jay hind dosto.